सो हेलो दोस्तों, आप सबका study iq के प्लेटफॉर्म पर मैं प्रफुल्ल आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करने वाले current affairs. करंट अफेयर वो भी जम्मू कश्मीर स्पेसिफिक। आज के इस सेशन में हम लोग इस अगस्त 2024 में जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करंट अफेयर में आए हैं, जिन पर हमें एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उन सारे टॉपिक्स को आज हम लोग एमसीक्यू पैटर्न में समझेंगे। उस टॉपिक से रिलेटेड जो क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, आपको कैसे ऑप्शंस बना के देंगे जिसको जिससे आपको कंफ्यूज करने की कोशिश की जाएगी और आप करेक्ट आंसर कैसे ढूंढ पाओगे, ये भी आज थोड़ा सा शॉर्ट में देखेंगे। सो चलिए दोस्तों, आज हम लोग इस सेशन की शुरुआत करते हैं। अब ये सेशन की शुरुआत करने से पहले मैं आपको study iq आपके लिए जो एक नई बैच लेकर आया है, संकल्प थ्री बैच, उसके बारे में थोड़ा सा बता दूं कि दोस्तों संक study iq जो है आपके लिए संकल्प थ्री बैच लेकर आया है। अगर आप किसी भी स्टेट की पीसीएस की प्रिपरेशन कर रहे हो, जैसे कि मान लीजिए आप उत्तर प्रदेश की प्रिपरेशन कर रहे हो, बिहार की प्रिपरेशन कर रहे हो, उड़ीसा, पंजाब, आसाम, हरियाणा, एमपी, वेस्ट बंगाल और ऑब्वियसली अगर आप जम्मू कश्मीर की भी स्टेट पीसीएस की प्रिपरेशन कर रहे हो दोस्तों, तो आप हमारी संकल्प थ्री बैच में एडमिशन ले सकते हैं। हमारी बैच की जो फीस है वो बहुत ही कम है और अगर आप एडमिशन लेते वक्त मेरा कोड पी एस के लाइव अगर आप अप्लाई करते हो तो आपको इस प्राइस पर भी डिस्काउंट मिल जाएगा। तो दोस्तों जल्दी से जल्दी इस बैच में एडमिशन लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको डेली लाइव क्लासेस प्रोवाइड की जाती है, आपको मेंटरशिप प्रोवाइड की जाती है, हर लेक्चर के बाद आपको क्रक्स दिया जाता है और उसके साथ ही दोस्तों आपसे रेगुलर बेसिस पे आंसर राइटिंग प्रैक्टिस और करंट अफेयर भी प्रोवाइड किए जाते हैं। ये हमारी जो फाउंडेशन बैच है, इसमें दोस्तों हम लोग प्रीलिम, मेंस और इंटरव्यू तीनों स्टेजेस के आपकी प्रिपरेशन कराते हैं और मेक श्योर करते हैं कि आप जल्दी से जल्दी अपनी ड्रीम को अचीव कर लो। तो दोस्तों जल्दी से जल्दी इस बैच में एडमिशन लीजिए और मेरा कोड पी एस के लाइव आप अप्लाई कीजिए ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट इस सेशन पर मिल जाए। और दोस्तों उसके साथ ही आप मुझे मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो है प्रफुल्ल के अंडरस्कोर साइंस एंड टेक। इस टेलीग्राम चैनल पर मैं रेगुलर डेली बेसिस पे आपके साथ करंट अफेयर शेयर करता हूँ साइंस एंड टेक्नोलॉजी रिलेटेड, और उसके साथ ही मैं जो भी एक्टिविटीज़ करता हूँ उनकी लिंक और पीडीएफ में आपको मंथली करंट अफेयर भी सेंड करता हूँ। सो दोस्तों आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये तो था इंफॉर्मेटिव सेशन। अब चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं कि हमारे current affairs में हमें क्या-क्या पढ़ना है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं करंट अफेयर अगस्त 2024 का। तो चलिए दोस्तों फिर अगस्त 2024 के इस सेशन को शुरुआत करते हैं।
तो दोस्तों ये सेशन जो है आज हम लोग इसे एमसीक्यू पैटर्न में पढ़ने वाले हैं। तो इस मंथ में जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हुए हैं उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आया हूँ और उस क्वेश्चंस के कुछ आंसर्स जो आप भी यहाँ पे बताओगे। तो दोस्तों इस सीरीज में हमारा आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, अब मिडल स्कूल तगन, ओके, तगान करके जो मिडल स्कूल है उसका रिसेंटली नाम बदला गया है। तो हमें क्वेश्चन आ सकता है कि भाई जो मिडल स्कूल तगान है उसको रीनेम्ड किया है किसके आफ्टर। तो दोस्तों पहला ऑप्शन है आपके सामने यहाँ पे martyr constable Saini Lal, martyr constable Shyamlal, शहीद कांस्टेबल सुंदरलाल और शहीद कांस्टेबल सुरेश लाल। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताइए। तो आपने करंट अफेयर में तो पढ़ा ही होगा। दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आता है बी, मार्टियर कांस्टेबल शहीद श्यामलाल। इन्हें इस इन्होंने डोडा डिस्ट्रिक्ट में अपना सर्वोच्च सैक्रिफाइस जो होता है, अपनी सुप्रीम सैक्रिफाइस जो होता है, अपनी जान देना देश के लिए, उसे इन्होंने परफॉर्म किया था। और उन्हीं की शहादत को याद रखते हुए जो तगान स्कूल है, मिडल स्कूल तगान, इसका नाम जो है दोस्तों वो रखा गया है मार्टियर कांस्टेबल श्यामलाल जी के नाम पर। ये था पहला क्वेश्चन। अब चलिए दोस्तों दूसरा क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन है, which of the following has announced as a ambassador for war against waste initiative in Jammu Kashmir. इनमें से जम्मू कश्मीर स्टेट ने किसे वॉर अगेंस्ट वेस्ट के पहले एम्बेसडर यानी राजदूत के रूप पर चुना है? तो दोस्तों पहला ऑप्शन है कुलदीप सिंह, दूसरा ऑप्शन है कुलदीप त्रिपाठी, तीसरा ऑप्शन है कुलदीप हांडू और चौथा ऑप्शन है दोस्तों कुलदीप ढिल्लन। तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों option C, Kuldeep Handu. Sanitation जो एक बहुत बड़ा चैलेंज है रूरल एरियाज के लिए जम्मू कश्मीर स्टेट्स के, तो उससे डील करने के लिए रूरल सैनिटेशन डिपार्टमेंट ने एक स्कीम लॉन्च की है, जिसके लिए उन्होंने एज ए एम्बेसडर किसे चुना है? तो श्री कुलदीप हांडू को। वो क्या है? तो वो है Dronacharya awardee. Okay, Dronacharya award winner Kuldeep Handu ji को वॉर अगेंस्ट वेस्ट के लिए एम्बेसडर चुना गया है बाय जम्मू कश्मीर स्टेट ने। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following district administration organised huge Tiranga Mela at Gailiju sport stadium. तो दोस्तों इनमें से किस जिला प्रशासन ने गैलीजू स्टेडियम स्पोर्ट्स स्टेडियम में तिरंगे मेले का आयोजन किया है? तो दोस्तों पहला ऑप्शन है कुपवाड़ा, दूसरा ऑप्शन है बारामूला, तीसरा ऑप्शन है श्रीनगर और चौथा ऑप्शन है जम्मू। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आता है ऑप्शन ए, तो कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने तिरंगा मेला जो है वो गैलीजू स्पोर्ट्स स्टेडियम में ऑर्गेनाइज किया है, जहां पे दस हज़ार से ज़्यादा लोगों ने पार्टिसिपेट किया है। तो दोस्तों गैलूजू स्पोर्ट्स स्टूडियो स्टेडियम जो है यहाँ पे ये तिरंगे मेले को आयोजित किया गया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कशूर रिवाज, ये कल्चरल फेस्टिवल जो है कहाँ सेलिब्रेट किया गया था? दोस्तों क्वेश्चन है कशूर रिवाज ये कल्चरल फेस्टिवल कौन से डिस्ट्रिक्ट में सेलिब्रेट किया गया था? तो पहला ऑप्शन है कुपवाड़ा, दूसरा ऑप्शन है बारामुल्ला, तीसरा ऑप्शन है श्रीनगर और चौथा ऑप्शन है जम्मू। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी कशूर रिवाज। कशूर रिवाज ये जो कल्चरल फेस्टिवल है इसे सेलिब्रेट किया गया था बारामुल्ला डिस्ट्रिक्ट में। और दोस्तों यहाँ पर ना एक वर्ल्ड रिकॉर्ड इस्टेब्लिश किया है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने। कशूर रिवाज में पहली बार टेन थाउजेंड यंग वुमेन्स जो है उन्होंने इसे परफॉर्म किया है, जो अपने आप में एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। तो दोस्तों इसे यूनिवर्सल रिकॉर्ड फोरम ने रिकॉग्नाइज किया है एज अ वर्ल्ड रिकॉर्ड की, जहां पे at a time ten thousand young womens ने कशूर रिवाज में कल्चरल फेस्टिवल में पार्टिसिपेट किया था, लोकल फोल्क का डांस परफॉर्म किया था। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है किसान खिदमत घर योजना। ओके, किसान खिदमत घर लॉन्च्ड इन, ये स्कीम कहाँ पर लॉन्च की गई है? तो पहला ऑप्शन है दोस्तों उत्तराखंड, दूसरा ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, तीसरा ऑप्शन है जम्मू एंड कश्मीर, चौथा ऑप्शन है पंजाब। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir में जो लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा है, इन्होंने रिसेंटली इन्होंने रिसेंटली किसान खिदमत घर पाँच सौ किसान खिदमत घर को इनॉग्रेट किया है वर्चुअल मोड में। अब ये जो किसान खिदमत घर है, इस स्कीम में क्या प्रोवाइड होगा? तो दोस्तों किसान खिदमत घर जो पाँच सौ सेंटर ओपन करने की बात है, इनमें जो यूथ है उन्हें एम्प्लॉयमेंट मिल जाएगी, यूथ को तो एम्प्लॉयमेंट मिल जाएगी और फार्मर्स को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी, फार्मर्स को इंफॉर्मेशन सर्विसेज प्रोवाइड की जाएगी एग्रीकल्चर से रिलेटेड, वो भी अंडर वन रूफ, एक ही जगह से सारी इंफॉर्मेशन किसानों को प्रोवाइड की जाएगी। और इन फ्यूचर गवर्नमेंट ने यहाँ पे प्लान किया है कि यहाँ से सीड, फर्टिलाइज़र और एग्रीकल्चर इक्विपमेंट जो है वो फार्मर्स को प्रोवाइड किए जा सके। तो एग्रीकल्चर की होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए दोस्तों किसान खिदमत घर ये ओपन किए गए हैं इन जम्मू एंड कश्मीर।
सो, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following statements with reference to Puga valley. अब पुगा वैली के बारे में हमें दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। तो पहला पॉइंट है India's first geothermal power project is being drilled in Ladakh. तो भारत का पहला जियोथर्मल पावर प्लांट जो है वो लद्दाख में हो रहा है। Option two, a project is a joint initiative of Oil and Natural Gas Corporation ONGC and LAHDC, Leh and Himalaya Renewable Energy and Construction Firm. अब दोस्तों which of the statement given above is और आर करेक्ट. दोस्तों इस क्वेश्चन का भी आंसर है ऑप्शन सी। दोस्तों दोनों स्टेटमेंट्स जो है वो करेक्ट है। इंडिया का सबसे पहला जियोथर्मल पावर प्लांट जो है वो पुगा वैली, पुगा वैली में बिल्ड किया जा रहा है और वो भी ओएनजीसी के द्वारा, ओएनजीसी और दूसरा जो है वो Leh and Himalaya Renewable Energy and Construction Firm. तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन सी। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number seven, Dilruba, Dilnasheen and American are the varieties of. दोस्तों आपको वेराइटीज के नाम पूछे गए और वेराइटीज के नाम है दिलरुबा, दिलनशीन एंड अमेरिका। तो दोस्तों ये किसकी वेराइटीज है? एप्पल, पियर्स, चेरीज, एप्रिकॉट। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है सेब। ये एप्पल की वेराइटीज है और ये जो एप्पल की वेराइटीज है दोस्तों इनकी दिलरुबा, दिलनशीन और अमेरिकन, इनकी बांग्लादेश में बहुत ज़्यादा डिमांड है। ओके, और इनकी बांग्लादेश में बहुत ज़्यादा डिमांड है और ये फेमस वेराइटीज़ है जो कश्मीर में ग्रो की जाती है, दिलरुबा, दिलनशीन एंड अमेरिकन। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Balidan Stambh has been constructed in a Pratap Singh park of Lal Chowk. तो दोस्तों यहाँ पर आपको पूछा है कि बलिदान स्तंभ जिसका कंस्ट्रक्शन हुआ है प्रताप सिंह चौक पर, वो कौन से सिटी में है। अब ये बहुत इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर भाई सभी को ऑलमोस्ट पता होगा कि लाल चौक कहाँ पर है, कुपवाड़ा में, बारामूला में, श्रीनगर में या जम्मू एंड कश्मीर में। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर तो आपको पता है कि ये जो है इसका आंसर है ऑप्शन सी <clears throat> श्रीनगर। तो दोस्तों श्रीनगर में बलिदान स्तंभ जो है वो प्रताप सिंह पार्क में बनाया जा रहा है, लाल चौक श्रीनगर। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, फिर भी याद रखना है, एग्जाम में पूछा जाता है। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी करंट अफेयर से ही है, इंटरेस्टिंग है, डिफेंस सेक्टर से रिलेटेड है। यहाँ पे क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि M four rocket, M four rocket launchers is developed by, M four rocket launchers जो है वो कौन सी कंट्री ने डेवलप किए हैं? Sweden, France, Germany, Italy. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है स्वीडन। एम फोर लॉन्चर ये जो सिस्टम है, इस सिस्टम को स्वीडन ने विकसित किया था।
एम फोर रॉकेट लॉन्चर्स को स्वीडन ने विकसित किया था और ये इसके पास एक स्पेशल कैपेबिलिटी है, वो ये कि ये चार बॉम्ब्स को थ्रो कर सकती है at the distance of 1500 metre with night vision cameras. Night vision cameras के साथ ये एट ए टाइम फोर बॉम्ब्स को थ्रो कर सकती है, वो भी 1500 मीटर के डिस्टेंस पर। तो ये थी एम फोर लॉन्चिंग लॉन्चर्स। नाउ दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी करंट अफेयर से बेस्ड है और ये भी इंपॉर्टेंट है जिसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो दोस्तों क्वेश्चन है, गुरेजी भेड़ जम्मू एंड कश्मीर की एक स्वदेशी बहुउद्देशीय नस्ल है। Gurezi sheep is an indigenous multipurpose breed of Jammu and Kashmir. Second point है, फीमेल्स आर हॉर्नलेस, जो मादा होती है उन्हें सिंग नहीं होते। सो, दोस्तों which of the statement given above are correct? तो इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन सी, दोनों स्टेटमेंट दोस्तों करेक्ट है। गुरेजी ये जो शिप की इंडिजीनियस ब्रीड है जो Jammu Kashmir में पाई जाती है, और इस ये जो गुरेजी शिप्स है इनमें फीमेल को सिंग नहीं होते और मेल जो है उन्हें सिंग होते हैं। तो इसलिए दोस्तों दोनों गिवन स्टेटमेंट्स जो है वो करेक्ट है। अब हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों ये भी इंटरेस्टिंग है, तो चलिए इसे पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fertiliser quality control laboratory Jammu has received accreditation from National Testing and Calibration Laboratory Accreditation Board. तो फर्टिलाइजर क्वालिटी कंट्रोल लेबोरेटरी जो है जम्मू की, उसे एक्रीडिएशन मिला है, ये पहला स्टेटमेंट। अब सेकंड स्टेटमेंट है दोस्तों, National Testing and Calibration Laboratories Accreditation Board is autonomous body under the Ministry of Science and Technology, Government of India. अब यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का भी करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, दोनों स्टेटमेंट दोस्तों करेक्ट है। रिसेंटली क्या हुआ है, तो रिसेंटली जो फर्टिलाइजर क्वालिटी कंट्रोल लेबोरेटरी है जम्मू में जो स्थित है, उसे दोस्तों क्वालिटी कंट्रोल में एक्रीडिएशन मिला है, इसे एक्रीडिएशन मिला है। और किसने एक्रीडिएशन दिया है, तो इसको एक्रीडिएशन दिया है दोस्तों एनएबीएल ने। NABL means National Testing and Calibration Laboratory Accreditation Board, NABL ने इसे एक्रीडिएशन दिया है। और दोस्तों ये जो एनएबीएल है ये Ministry of Science and Technology Government of India के अंडर काम करती है, वहां पे एक ऑटोनॉमस बॉडी है। तो इसलिए दोस्तों दोनों ऑप्शंस सही है।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ये भी क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है, चिनाब ब्रिज के बारे में है, जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो कि एग्जाम में बहुत बार रिपीट हो सकता है। तो दोस्तों पहला ऑप्शन है the height of Chenab rail bridge is 359 metre from river bed. Bridge की जो हाइट है वो 359 मीटर्स है रिवर बेड से। Option two, Chenab rail bridge has been constructed under Konkan railway and Udhampur Srinagar Baramulla rail link project. अब ये जो ब्रिज बनाया गया है इसे बनाया है कोंकण रेलवे और Udhampur Srinagar Baramulla rail link project ने। तीसरा ऑप्शन है Reasi district administration organised a grand tricolour rally on the world's highest railway bridge in Khori. तो दोस्तों जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है रईसी डिस्ट्रिक्ट का, इन्होंने वहां पे एकदम ट्राई कलर रैली को ऑर्गेनाइज किया है highest world's highest railway bridge पर। अब दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है ऑल ऑफ द अबव. सारे गिवन स्टेटमेंट्स जो है वो करेक्ट है। रईसी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने रिसेंटली यहाँ पर एक तिरंगा रैली का ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज किया था और इंडिपेंडेंस डे के ओकेजन पे इसे ऑर्गेनाइज किया था, जहां पे 750 मीटर लॉन्ग ट्राई कलर को होस्ट किया गया था। और दोस्तों ये दुनिया का one of the largest tricolour था, हमारा तिरंगा था। अब दोस्तों जो ब्रिज जो है वो उस ब्रिज की हाइट जो है वो है 359 मीटर्स रिवर बेड से। और इस प्रोजेक्ट को दोस्तों कोंकण रेलवे और Udhampur Srinagar Baramulla rail link project के अंडर कंस्ट्रक्ट किया गया था। इसलिए दोस्तों उस क्वेश्चन में गिवन तीनों जो ऑब्जेक्ट है वो करेक्ट है, तीनों ऑप्शन करेक्ट है। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, consider the following statements with reference to DSP Humayun Bhatt. अब डीएसपी हुमायूं भट्ट के बारे में इनमें से कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है? तो दोस्तों पहला स्टेटमेंट है he was posthumously awarded a Kirti Chakra. इन्हें मरणोपरांत कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया। दूसरा ऑप्शन है Kirti Chakra award is given to soldiers only. Okay, तो दोस्तों ये अवार्ड जो है सिर्फ सोल्जर्स को दिया जाता है, पर भाई डीएसपी थे वो पुलिस डिपार्टमेंट में थे, यानी स्टेटमेंट टू जो है वो तो डेफिनेटली गलत होगा। दोस्तों अगर स्टेटमेंट टू गलत है यानी इस क्वेश्चन का आंसर होगा A, only A option. Okay, तो जो हुमायूं भट्ट जो है डीएसपी जो है, जिन्होंने अभी शहादत जिन्हें शहादत मिली थी, उन्हें कीर्ति चक्र अवार्ड पोस्टह्यूमसली दिया गया है। और ये दोस्तों कंट्री का second highest peace time award है, second highest peace time gallantry award. अब इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि दो टाइप्स के अवार्ड्स होते हैं, एक वॉर टाइम वाले अवार्ड्स होते हैं और एक पीस टाइम वाले अवार्ड्स होते हैं। तो वॉर टाइम में जो सेकंड हाईएस्ट अवार्ड जो है वो है दोस्तों कीर्ति चक्र, तो इन्हें सम्मानित किया गया है। और ये जो कीर्ति चक्र है ये दोस्तों सोल्जर्स और सिविलियंस दोनों को दिया जाता है, सोल्जर्स और सिविलियंस दोनों को दिया जाता है और ये डीएसपी हुमायूं भट्ट को दिया गया था। तो ये पीस टाइम का सेकंड हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड है। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है सांकरी देवता मेला। सांकरी देवता फेयर जो है, जो Jammu Kashmir में होता है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में होता है सांकरी देवता मेला? पहला ऑप्शन है उधमपुर डिस्ट्रिक्ट, दूसरा ऑप्शन है कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट, तीसरा ऑप्शन है बारामूला डिस्ट्रिक्ट और चौथा ऑप्शन है श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट। सो दोस्तों इन चार ऑप्शन में से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। जो सांकरी देवी फेयर है जो हर साल Jammu Kashmir में ऑर्गेनाइज किया जाता है वो है दोस्तों उधमपुर डिस्ट्रिक्ट। उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में हर साल सांकरी देवी फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज किया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, consider the following statements. Statement one, a National Book Trust of India in collaboration with District Administration of Srinagar inaugurate Chinar Book Festival. तो दोस्तों चिनार बुक फेस्टिवल का ऑर्गेनाइजेशन जो है उसे National Book Trust of India और उसके साथ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने किया है, ये पहला ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन है हमारा Chinar Book Festival is a nine day book fair on the lawn of Sher Kashmir International Conference Centre on a bank of Dal Lake. अब ये नाइन दिन चिनार बुक फेस्टिवल जो है ये नाइन डेज तक चलेगा और वो भी Sher Kashmir International Conference Centre जो कि डल डल झील के किनारे पे है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option C, both statement are correct. Chinar book festival ये नाइन डेज का बुक फेस्टिवल जो है इसे ऑर्गेनाइज किया है कहाँ पर? तो Sher Kashmir International Conference Centre जो श्रीनगर में आता है, डल लेक के किनारे यहाँ पे, और इसे ऑर्गेनाइज किया है दोस्तों National Book Trust of India के कोलैबोरेशन में डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ श्रीनगर ने। तो इसीलिए दोस्तों दोनों स्टेटमेंट करेक्ट थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, skiing centre of excellence is being built in. Skiing centre of excellence जो है वो कहाँ पे बिल्ड किया जा रहा है? तो पहला ऑप्शन है Gulmarg, second option is Patnitop, तीसरा ऑप्शन इज सोनमर्ग, चौथा ऑप्शन यूसमर्ग। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर तो आप जानते ही होंगे कि भाई स्काइंग के लिए सबसे फेमस सेंटर कौन सा है, तो वहीं पे सेंटर ऑफ एक्सेलेंस बनाया जा रहा है। तो दोस्तों सेंटर ऑफ एक्सेलेंस स्काइंग का बनाया जा रहा है गुलमर्ग में। इसे कंस्ट्रक्ट कहाँ पे किया जा रहा है? गुलमर्ग में, जहाँ पे इंटरनेशनल, नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के विंटर स्पोर्ट्स को होस्ट किया जाएगा। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, question number 17, A seventh international conference on a latest innovation in computing was organized at. Computing में नवीनतम नवाचारों पर सातवां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया है? तो दोस्तों पहला ऑप्शन है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू, दूसरा ऑप्शन है बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी, तीसरा ऑप्शन है Islamic University of Science and Technology, चौथा ऑप्शन है यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर। तो दोस्तों seventh international conference on a latest innovation in a computing was organized at Jammu, Central Jammu University. So Central University of Jammu में ये कन्वेंशन ऑर्गेनाइज किया गया था, seventh international conference on latest innovation organized at Central University of Jammu. So तो दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per the provision of Jammu and Kashmir Reorganisation Act 2019, Jammu and Kashmir Reorganisation Act 2019, seats have been reserved for scheduled caste and scheduled tribe for first time in Jammu Kashmir. तो दोस्तों पहला ऑप्शन हमें ये बता रहा है कि जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 जो था, इसके वजह से सब पहली बार जम्मू कश्मीर में सीट जो है वो रिजर्व्ड की गई है एससी कैटेगरी के लिए और एसटी कैटेगरीज के लिए। इसके पहले सीट रिजर्व्ड नहीं होती थी, वो पहली बार हुई है, वो भी जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 के बेसिस पे। ये फर्स्ट ऑप्शन है। Second option is 7 seats are reserved for scheduled caste and 9 seats are reserved for scheduled tribe in Jammu Kashmir. तो यहाँ पर बोला गया है कि 9 सीट जो है वो ऑर्गेनाइज की गई है किसके लिए, तो भाई एसटी के लिए। और एससी कास्ट के लिए कितने सीट्स रिजर्व की गई है, तो भाई उसके लिए की गई है 7 सीट्स। तो दोस्तों इनमें से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है? तो यहाँ पे भी दोस्तों करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। जो state Jammu Kashmir reorganisation act 2019 जो पास हुआ था उसके बेसिस पर अभी जम्मू कश्मीर में दोस्तों इलेक्शंस हो रहे हैं। जम्मू कश्मीर में 2014 के बाद अब पहली बार इलेक्शंस हो रहे हैं और वो इलेक्शंस जो है वो 3 फेज में इलेक्शंस को कंडक्ट किया जाएगा, 3 फेजेस में। और पहली बार इसके बेसिस पर दोस्तों यहाँ पे सीट्स जो है वो रिजर्व की गई है। तो Jammu and Kashmir reorganisation act के बेसिस पे पहली बार 7 सीट्स जो है वो रिजर्व्ड की गई है शेड्यूल्ड कास्ट के लिए और 9 सीट्स है जो रिजर्व्ड की गई है शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए। तो इसीलिए दोस्तों वो दोनों स्टेटमेंट्स जो थे वो करेक्ट थे और हमारा करेक्ट आंसर था ऑप्शन सी।
अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, which of the following institution launched a second radio sonde weather balloon from Satish Dhawan Centre for Space Science ISRO centre. तो दोस्तों सेकंड रेडियो सैंडो वेदर बलून जो है सतीश धवन सेंटर से जो लॉन्च किया है किसने किया? तो पहला ऑप्शन है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू, दूसरा ऑप्शन है बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी, तीसरा ऑप्शन है Islamic University of Science and Technology और चौथा ऑप्शन है दोस्तों यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का भी करेक्ट आंसर है option A, Central University of Jammu. Central University of Jammu ने सब यहाँ पे जो रेडियो सॉन्डे जो बोला जाता है, सेकंड वाला जो रेडियो सॉन्डे वेदर बलून जो वेदर क्लाइमेट स्टडी करने के लिए सेंड किए जाते हैं, जो सतीश धवन सेंटर इसरो सेंटर जो है वहाँ से इसे लॉन्च किया गया था और ये जो है क्लाइमेट चेंज के कॉजेज़ को स्टडी करेगा और इसे लॉन्च किया था सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू ने। और ये मेक इन इंडिया विजन जो है हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का, उसके बेसिस पर इसे फुल्ली डेवलप किया गया है। तो दोस्तों अब है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन भी थोड़ा इंटरेस्टिंग है कि National Green Tribunal has set up a panel to take a prompt remedial action in a response to pollution of the lake in Kashmir. तो दोस्तों पहला ऑप्शन हमें बताता है कि नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल जो है इन्होंने प्रॉम्प्ट एक्शन ली ली है और बोला है कि वो भी डल लेक में पोल्यूशन के रिगार्डिंग में। सेकंड ऑप्शन है NGT was establish on 18 October 2010 under National Green Tribunal Act 2010। National Green Tribunal को स्थापित किया गया था कब? 18 अक्टूबर 2010 को, वो भी एक्ट के बेसिस पे। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का भी करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, दोनों स्टेटमेंट्स जो है वो करेक्ट है। तो दोस्तों नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल जो है इन्होंने अभी एक पैनल सेटअप किया था ताकि प्रॉम्प्ट एक्शन ली जा सके जो डल लेक में पोल्यूशन हो रहा है उसके रिगार्डिंग। अब दोस्तों डल लेक में जो दो कैनल्स है पर्टिकुलरली नाइदर एंड जोगलीकर, यहाँ पे दोस्तों एनएरोबिक रेस्पिरेशन यानी ऑलमोस्ट एनएरोबिक हो गया है, जहाँ पे वाटर इतना पोल्यूटेड है कि उसमें बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक लोड इंक्रीज हो गया है। बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक लोड इंक्रीज हो गया मतलब वो वाटर जो है वो हाईली पोल्यूटेड हो गया है। तो उसी के हिसाब से एनजीटी ने यहाँ पे प्रॉम्प्ट रेमिडियल एक्शन लेने का ऑर्डर दिया था। और दोस्तों एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल जो है इसे 18 अक्टूबर 2010 में सेटअप किया गया था नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल एक्ट के बेसिस पर। तो दोस्तों इसीलिए इस क्वेश्चन में भी दोनों ऑप्शंस हमारे करेक्ट है। अब है दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन।
Which of the following has been awarded International Platinum Award by Gold Master International Academy of Art and Literature? अब दोस्तों किसे प्लैटिनम अवार्ड मिला है, इंटरनेशनल प्लैटिनम अवार्ड, वो भी कहाँ से? तो भाई Gold Master International Academy of Art and Literature Hungary से। तो पहला ऑप्शन है दोस्तों ज्ञान कुमार शर्मा, दूसरा ऑप्शन है गगन कुमार शर्मा, तीसरा ऑप्शन है गणेश कुमार शर्मा और चौथा ऑप्शन है गौरव कुमार शर्मा। दोस्तों इस क्वेश्चन का भी करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, ऑप्शन सी। तो गणेश कुमार शर्मा जो स्कल्प्टर है, ओके, गणेश कुमार शर्मा जो खुद एक बहुत बड़े स्कल्प्टर है, उन्हें इंटरनेशनल प्लैटिनम अवार्ड मिला है। इंटरनेशनल प्लैटिनम अवार्ड उन्हें मिला है और वो किसने दिया? तो Gold Master International Academy of Arts and Literature Hungary, तो गणेश कुमार शर्मा। तो दोस्तों अब पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है teacher Urfana Amin. Okay, teacher Urfana Amin will be awarded the prestigious National Teacher Award 2024 by President Draupadi Murmu. इन्हें प्रतिष्ठित राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया जाएगा। शिक्षिका उर्फाना अमीन को, वो भी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। ये पहला ऑप्शन है दोस्तों। Second option is a teacher Urfana Amin work with early childhood care and education program in Kashmir has been transformative, reflective, reflecting her commitment to educational innovation. अब इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है और ये चाइल्डहुड केयर और एजुकेशन प्रोग्राम में कश्मीर में काम करती है और इनकी कमिटमेंट जो है एजुकेशनल इनोवेशन के लिए वो बहुत ही प्रतिबद्ध है। सो, दोस्तों इस क्वेश्चन का भी करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। दोनों स्टेटमेंट दोस्तों करेक्ट है। यहाँ पे जो दोनों स्टेटमेंट दिए है वो करेक्ट है। जो उर्फाना अमीन जो है उन्हें प्रेस्टिजियस नेशनल टीचर अवार्ड 2024 का मिला है। नेशनल टीचर अवार्ड 2024 का उन्हें प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू द्वारा दिया गया है और वो उनकी कमिटमेंट के लिए दिया गया है। उन्होंने जिस तरह से कश्मीर में बहुत ही अच्छा इनोवेटिव काम किया है उसके लिए। तो दोस्तों इन्हें एजुकेशनल इनोवेशन और उसके साथ ही कमिटमेंट एंड ट्रांसफॉर्मेशन के लिए भी ये अवार्ड दिया गया है। तो दोस्तों ये था हमारा अगस्त 2024 का current affair session. I hope you found this session very interesting और जो भी क्वेश्चंस आज हमने डिस्कस किए वो बहुत ही इंपॉर्टेंट थे, एग्जाम के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आपको पूछे भी जा सकते हैं। तो आई होप कि आप इसका पूरा बेनिफिट उठाएंगे, अच्छे से इनको प्रिपेयर करेंगे और एग्जाम के लिए एकदम best of luck. So see you, thank you.